Very very good evening to all of you. Hello, very very good evening to all of you. तो जैसा कि हमने एक्सपेंडिचर मेथड का फॉर्मेट लास्ट क्लास में हमने समझा था, हमने इस फॉर्मेट में देखा था कि हमारे जो इस फॉर्मेट से जीडीपी एट एमपी भी आ सकता है और हेलो और एनडीपी एट एमपी भी आ सकता है। और इस फॉर्मेट में हमारे पास में फर्स्ट पॉइंट था फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, जिसके अंदर हाउस होल्ड था और नॉन प्रॉफिट इंस्टीट्यूशन का फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर था। पॉइंट नंबर टू में हमारा था गवर्नमेंट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर और पॉइंट नंबर थ्री में हमारे पास में जो कैपिटल फॉर्मेशन था, फिक्स कैपिटल फॉर्मेशन अगर है तो हमें चेंज इन स्टॉक को भी लेने की रिक्वायरमेंट है। अगर हमारे पास में फिक्स कैपिटल फॉर्मेशन भी नहीं है तो हम उसको कैसे बनाएंगे? Capital formation by house hold, जो कंस्ट्रक्शन का काम होता है, by government and by firm. अगर यहां पर पॉइंट नंबर थर्ड में यहां पर अगर हमारे पास में ग्रॉस कैपिटल फॉर्मेशन है तो हम हमारा हम जो निकाल रहे हैं वो जीडीपी एट एमपी निकाल रहे हैं, और यहां पर मैं हमारा अगर नेट कैपिटल फॉर्मेशन है तो हम जो निकाल रहे हैं वो एनडीपी एट हम एमपी निकाल रहे हैं। तो ये लास्ट क्लास में डिस्कशन हुआ था। और सबसे एंड में हमने जो पॉइंट नंबर फोर्थ पे जब हम गए थे तो पॉइंट नंबर फोर्थ में हमने समझा था कि वहां पर हमारा नेट एक्सपोर्ट आएगा, एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट। तो फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर से स्टार्ट करते हुए पॉइंट नंबर चार तक हम गए थे। तो ये सारा फॉर्मेट उम्मीद करता हूं आपके माइंड में जरूर होगा। और आइए आज की क्लास में हम क्या करेंगे, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। तो एक क्वेश्चन मैं करवाता हूं, फिर आगे आपको मैं क्वेश्चंस करने के लिए दूंगा। सबसे पहले यहां पर देखते हैं, सबसे पहले फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर मेरे पास में है पॉइंट नंबर वन, और इसमें प्राइवेट सेक्टर भी है और गवर्नमेंट सेक्टर भी है, दोनों ही लिया हुआ है। तो private final consumption expenditure point number first, जो कि क्या है मेरे पास में तीन सौ।
हेलो, ठीक है ठीक है, हाँ जी। तो पॉइंट नंबर वन हमारे पास में क्या है, फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, जो कि क्या है हमारे पास में थ्री फिफ्टी, और गवर्नमेंट सेक्टर का जो पॉइंट नंबर टू था वो भी इसमें दिया हुआ है, हमारा हंड्रेड है। मान लो यहां पर final house hold consumption expenditure होता तो यहां पर मैं नॉन प्रॉफिट इंस्टीट्यूशन का भी मैं लेता, ठीक है। अगर सिर्फ प्राइवेट वर्ड अगर यूज कर रहा है तो मतलब दोनों ही इंक्लूडेड है। ये मैंने फॉर्मेट में पढ़ा दिया था अच्छे से आपको, ठीक है। अब पॉइंट नंबर थ्री पर आते हैं हम, कैपिटल फॉर्मेशन। तो देखते हैं कैपिटल फॉर्मेशन क्या है हमारे पास में। हमारे पास में closing stock, import, rent, consumption of fixed capital, net direct tax, net factor income from abroad, export, profit और क्लोजिंग और gross domestic fix capital formation है। ग्रॉस तो मतलब यहां से आपको एक बात क्लियर हो गई क्या कि मेरे पास में ग्रॉस है तो बेसिकली मैं जो फाइंड करने जा रहा हूं वो क्या फाइंड करने जा रहा हूं मैं, वो G D P, G D P at M P, क्योंकि थर्ड पॉइंट से ही पता लगता है कि हम क्या निकालने जा रहे हैं। चलिए, तो थर्ड पॉइंट क्या है हमारा यहां पर, प्लस, तो थर्ड पॉइंट हमारे पास में क्या है, gross domestic fix, fix word आ गया, इसका मतलब क्या है कि हमें चेंज इन स्टॉक भी लेने की रिक्वायरमेंट है। तो पहले चलिए इसको ले लेते हैं, जो कि क्या है सेवेंटी है, और प्लस चेंज इन स्टॉक लेंगे हम, तो closing stock minus opening stock. तो चेंज इन स्टॉक तो डायरेक्ट गिवन नहीं है, यहां पर मेरे पास में क्या है, क्लोजिंग स्टॉक है और ओपनिंग स्टॉक है। तो क्लोजिंग स्टॉक क्या है मेरे पास पे twenty five, closing stock minus opening stock. तो ओपनिंग स्टॉक क्या है मेरे पास में, ओपनिंग स्टॉक जो है वो है वन फिफ्टी वन, ठीक है जी। तो सॉरी मुझे इसको यहां लिखना था, twenty five minus one fifty one. भाई साहब अगर कोई डाउट है तो थोड़ी देर बस वेट कर लीजिए। नो वॉइस सर, फिर से वॉइस नहीं आ रही है, वॉइस तो आनी चाहिए, अब वीडियो नहीं है। हम्म लीजिए जी। तो हमारे पास में अब तो बच्चे वीडियो तो यहां से तो आ रही है, देखिए जरा। हाँ जी, तो closing stock minus opening stock, तो यहां पे क्या करा हमने, पॉइंट नंबर सिक्स माइनस आपका opening stock, point number four. Clear है, पॉइंट नंबर थर्ड कंप्लीट होता है। अब पॉइंट नंबर हम फोर्थ की तरफ जाते हैं और जहां पर हमारे पास में क्या आता है, नेट एक्सपोर्ट। तो नेट एक्सपोर्ट हमारे पास में कैसे आता है, एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट। तो एक्सपोर्ट दिया हुआ है यहां पर मेरे पास में थर्टीन पॉइंट पे, एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट, इंपोर्ट हमारे पास में ये है सेवंथ पॉइंट पर।
ठीक है। तो नेट एक्सपोर्ट हमारे पास में एक्सपोर्ट क्या दिया हुआ है टेन, और इंपोर्ट क्या है हमारे पास में, इंपोर्ट हमारे पास में ट्वेंटी। तो चलिए कैलकुलेट करते हैं। आप कैलकुलेटर एग्जाम में लेके जा सकते हैं, आपको अलाउ है, तो आप वहां पर कैलकुलेटर का यूज फटाफट आप वहां पर करेंगे, ठीक है जी। जनरली मैं यूज नहीं करता हूं कैलकुलेटर का। तो क्या है मेरे पास में आ, तीन, ये साढ़े चार सौ, साढ़े चार सौ और मेरे पास में हो गया यहाँ पर सत्तर, तो यहाँ पे मेरे पास में पाँच सौ बीस और पाँच सौ बीस और यहाँ पर मेरे पास में माइनस का दस, तो पाँच सौ दस, पहले मैं ये लिख लेता हूँ। अब यहाँ पर मेरे पास में माइनस, तो एक सौ पचास में से पच्चीस गया तो एक सौ पच्चीस और एक सौ छब्बीस। सॉल्व करते हैं, दस में से छह गया हमारे पास में चार, और यहाँ पर हम देखेंगे तो दस में से दो गया मेरे पास में क्या आया आठ, और ये चार में से एक गया तो क्या आया तीन सौ चौरासी करोड़। ये मेरा क्या आया जी डी पी एट एम पी आया। क्लियर है जी। अब मैं मुझे निकालना क्या है बेसिकली पूछ रहा है नेशनल इनकम। नेशनल इनकम का मतलब एक ही होता है, वो क्या होता है नेशनल इनकम बच्चे? नेशनल इनकम का मतलब होता है N N P at F C. और कुछ और मेंशन करेगा तो उसको लिखेगा, कुछ मेंशन कर ही नहीं रहा तो आपको यही कंसीडर करना है। और मेरे पास में है क्या, मेरे पास में है इस समय G D P at M P, ये फॉर्मेट एम पी पे निकालता है। अब आपको यहां पर क्या करना पड़ेगा, अपने फॉर्मूले को चेंज करना पड़ेगा। अब सवाल यह है कि फॉर्मूला चेंज कैसे होगा। सर मैंने ये पहले ही आपको इसमें ट्रेन कर दिया अच्छे से कि फॉर्मूला चेंज कैसे करते हैं ताकि आगे आपके लिए कोई दिक्कत नहीं हो। तो फर्स्ट लेटर को चेंज करने की रिक्वायरमेंट है क्योंकि डिफरेंट है। और फर्स्ट लेटर चेंज कैसे होता है, फर्स्ट लेटर को कभी भी चेंज करना हो तो उसको आप डेप्रिसिएशन से चेंज करेंगे। डेप्रिसिएशन को हम क्या कहते हैं, कंजम्पशन ऑफ फिक्स कैपिटल भी कहते हैं। तो आइए वो क्या होगा, तो यहां देखिएगा नेट में हम लेफ्ट के अकॉर्डिंग चलते हैं, तो इसमें हमारा डेप होता है क्या, नहीं होता, तो हमें माइनस डेप करने की रिक्वायरमेंट है, ठीक है। अब सेकंड लेटर भी डिफरेंट है तो इसको भी चेंज करने की रिक्वायरमेंट है। तो सेकंड लेटर को कभी भी चेंज करना होता है तो हम एन एफ आई ए से करते हैं, ठीक है। और नेशनल में एन एफ आई ए होता है क्या, होता है। अगर इसके पास में तो यहां भी दो, इसके पास नहीं है तो यहां भी निकालो है, इस पे होता है। क्या करेंगे, plus N F I A. Third letter same होता है, फोर्थ लेटर को चेंज करने के लिए एन I T की रिक्वायरमेंट होती है, नेट इनडायरेक्ट टैक्स, जो कि कैसे बनता है, इनडायरेक्ट टैक्स माइनस सब्सिडी। तो यहां पर मेरे पास है factor cost and market price, तो एन I T का यूज होगा, डिफरेंट है क्योंकि इसमें एन I T होता है, नहीं होता ना तो हमें नहीं चाहिए, तो माइनस क्या करेंगे, एन I T. Clear है जी, ये बात समझ में आपको आई। चलिए अब मैं निकालने जा रहा हूं क्या, मैं आपका N N P at F C निकालने जा रहा हूं, जो कि G D P at M P मेरे पास में ऑलरेडी तीन सौ चौरासी करोड़ कैलकुलेट हो चुका है, minus depreciation, consumption of fix capital को ही हम क्या बोलते हैं, डेप्रिसिएशन दस, plus N F I A net factor income from abroad, अगर है तो अच्छी बात है, नहीं तो आप कैलकुलेट करोगे factor income from abroad minus factor income to abroad. तो नेट फैक्टर इनकम तो सीधा आपको दिया हुआ ही है डायरेक्ट, आपका माइनस पांच है तो यहां पर आप लिखेंगे माइनस का पांच और minus N I T net indirect tax, तो नेट इनडायरेक्ट टैक्स आपको डायरेक्ट दिया हुआ है, कैलकुलेट करने की नीड नहीं है। तो आपके पास में क्या है पच्चीस। आइए सॉल्व करते हैं इसको। तो N N P at F C equals to, यहां पर मेरे पास में माइनस पंद्रह कर देंगे तो पहले दस करेंगे तीन सौ चौहत्तर और तीन सौ चौहत्तर तीन सौ थ्री सेवेंटी नाइन, चलिए एक बार कर लेते हैं इसको, थ्री एटी फोर माइनस पच्चीस और ये पांच आपके पास में तीस और ये चालीस, सीधा चालीस ही माइनस कर देते हैं इसमें। N N P at F C solve करेंगे, चालीस माइनस करेंगे तो थ्री फोर्टी फोर करोड़ आपके पास में क्या आ गया, नेशनल इनकम आपके पास में आ गया। ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई? सर वीडियो बार बार रुक रही है, ये कितने बच्चों के साथ में ऐसी प्रॉब्लम आ रही है कि वीडियो बार बार रुक रही है? सतेंद्र, ये वीडियो बार बार रुक क्यों रही है? क्योंकि मेरे पास तो लैग नहीं हो रही है स्क्रीन। जल्दी से बता दीजिए कितने बच्चों के साथ में ये ये जो है प्रॉब्लम आ रही है। सही चल रही है, सब सही है, तो फिर आपका नेट इशू हो सकता है, क्योंकि अगर सिस्टम से इधर से कोई प्रॉब्लम होती है एप्लीकेशन से तो सबके पे प्रॉब्लम वो डिलीवर होती है। ये समझ में आ गया जी? अगला क्वेश्चन दो करने के लिए आपको करेंगे अगला क्वेश्चन, बोलो। ठीक है, चलिए।